तो नमस्कार दोस्तों, आज के टॉपिक में जो लेकर के आया हूँ, आज हमारा जो टॉपिक होने वाला है ये GR Value के ऊपर होने वाला है। GR Value जिसको हम लोग बोलते हैं DIODA। आज दोस्तों जो हमारा टॉपिक होने वाला है ये बहुत अच्छी चीज़ है और इस चीज़ के बारे में अगर आपको नॉलेज मिल जाएगी तो मुझे लगता है कि आपको मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग करने में, मदरबोर्ड को रिपेयर करने में, फ़ोन को ठीक करने में, आपको फ़िलहाल ट्रैक ठीक करने में इतना आसानी होगा जिसका जवाब नहीं। तो दोस्तों मेरा नाम राघवेंद्र और मैं E-TECH INSTITUTE कानपुर से बात कर रहा हूँ, जहाँ पर आपको मोबाइल फ़ोन और लैपटॉप है ऐसा रिपेयरिंग के टेक्निकली कोर्स आपको सिखाए जाते हैं। यहाँ पर हम आपको बेसिक लेवल से लेकर के एडवांस लेवल तक की कंप्लीट ट्रेनिंग देते हैं। थ्योरेटिकल है, प्रैक्टिकल है, जीरो लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक के बारे में सभी चीज़ के बारे में सिखाते हैं। अच्छा, ये सारी चीज़ें जो हम आपको सिखा रहे हैं ये बिल्कुल एडवांस लेवल की ट्रेनिंग है और जब आप सीखने के लिए आते हैं तो आपको और अच्छा डिटेल में आपको बताया जाता है ताकि आप यहाँ से बिल्कुल परफेक्ट तरीके से सीख करके जाएँ और मदरबोर्ड को इतना बारीकी, इतना डीपली से चेक कर लें कि वाकई में आपको लगेगा कि हाँ भाई मेरे से फ़ोन अगर नहीं होगा तो दुनिया जान में कहीं नहीं होगा, क्योंकि मदरबोर्ड के आप सर्किट को पूरा खंगाल डालेंगे, पूरा अंदर से डीपली चेक कर डालेंगे। तो चलिए दोस्तों अपना चलते हैं टॉपिक ऊपर और हम जो टॉपिक सीखते हैं GR Value DIODA यानी ग्राउंड रीडिंग के बारे में समझने वाले हैं। ग्राउंड रीडिंग का मतलब क्या होता है कि जैसे हम लोग हमारे पास कोई भी मोबाइल फ़ोन आता है तो मोबाइल फ़ोन को ठीक करने के लिए एग्जाम्पल सी बात है, मान लीजिए मेरे पास मदरबोर्ड आया, इस मदरबोर्ड के अंदर ऊपर स्पीकर लगा हुआ है, तो सब लोग जनरली जितने भी टेक्नीशियन लोग होते हैं चेक करने के लिए कैसे चेक करते हैं, मल्टीमीटर को बी पॉइंट पर सेट करते हैं, स्पीकर को चेक करते हैं, स्पीकर बीप देता है तो सही है, बीप नहीं देता तो ख़राब है। अब जब स्पीकर सही है तो उसके बाद वो मदरबोर्ड को चेक करते हैं। मदरबोर्ड में ये चेक करते हैं कि मल्टीमीटर को बी पॉइंट पर सेट करेंगे, रेड पिन को ग्राउंड पर रखेंगे, ग्राउंड पर रखने के बाद यहाँ पर चेक करेंगे तो यहाँ पर चेक करने पर तीन सौ बासठ, तीन सौ छप्पन ऐसे वैल्यू आती है। तो वैल्यू आने से क्या होता है, उनके दिमाग में ये समझ में आता है भाई इसका जो कनेक्शन है वो कंपोनेंट से होते हुए अपनी IC से कनेक्ट है। ऐसे जब दूसरे पे वैल्यू आती है तो उसको भी ये समझ में आता है कि ये कंपोनेंट से होते हुए अपने IC से कनेक्ट है। ये जो आपको जो दिखाई दे रहा है कि जीरो तीन सौ छप्पन, जीरो तीन सौ बासठ, ये जो आती है इसी को हम लोग इसकी भाषा में बोलते हैं ग्राउंड रीडिंग, DIODA Value. ये यही रीडिंग होती है जिस रीडिंग हमको क्या होती है मल्टीमीटर में शो होती है। तो मल्टीमीटर में जब ये रीडिंग शो होती है तो इस रीडिंग से शो होने से हमको ये पता चलता है कि हमारे मदरबोर्ड के अंदर ये ट्रैक सही है या हमारे मदरबोर्ड के अंदर ये ट्रैक ख़राब है।
तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको यही होने वाला है कि इस टॉपिक के बारे में हम लोग सीखने वाले हैं कि ये हमारा लाइन सही है कि नहीं सही है और यह चीज़ आपको कवर होने वाली है। तो चलिए दोस्तों हम लोग चलते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। अब देखिए ये जो ग्राउंड रीडिंग होती है सर, ये दो तरीके से होती है। एक तो पहली बात ये होती है कि जैसे आपके पास कोई मदरबोर्ड होता है, दो तरीके की रीडिंग होती है, फर्स्ट सेकंड। आज हम लोग पहला फर्स्ट तरीका सीखने वाले हैं। फर्स्ट तरीके का मतलब होता है जैसे मान लिया आपके पास मोबाइल फ़ोन है, <coughs> आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर प्लेट है, इस बोर्ड के अंदर जैसे एग्जांपल सी बात है कोई ट्रैक है या आपकी एक आईसी लगी हुई है, आपने देखा ये लाइन के अंदर शॉर्टिंग है। जब इस लाइन के अंदर शॉर्टिंग होती है तो शॉर्टिंग होने पर इस आईसी को क्या काम करते हैं, बोर्ड से उतार करके बाहर रख देते हैं। जब बोर्ड से उतार करके बाहर रख देते हैं तो सबसे पहली बात आप ये चेक करते हैं कि भाई ये दिक्कत हमारे पैड में है, पैड का मतलब पीसीबी में है, या रीडिंग हमारी आईसी के अंदर है। दो तरीके के दोस्तों सर्कल बनते हैं शॉर्टिंग होने पर। शॉर्टिंग का मतलब होता है मदरबोर्ड से हमको हटाना पड़ेगा। अच्छा, जब आपने मदरबोर्ड से हटा दिया, वरना तो मोबाइल फ़ोन में आप नई आईसी डाल दोगे तब भी आपका मोबाइल फ़ोन नहीं ठीक होगा। क्यों नहीं ठीक होगा? क्योंकि प्रॉब्लम मदरबोर्ड में थी। अब मदरबोर्ड का प्रॉब्लम का मतलब फर्स्ट और सेकंड। फर्स्ट का मतलब आईसी के अंदर, सेकंड का मतलब पैड, पैड का मतलब होता है पीसीबी के अंदर। जैसे आपने इस आईसी को उतारा, बाहर रख दिया। अब बाहर रखने के बाद इसके पैड होते हैं, इस पैड पे हमको चेक करना होता है, रीडिंग चेक करनी होती है कि किसकी क्या क्या कैसे कैसे रीडिंग है। उसके बाद फिर हम लोग आईसी को भी चेक कर सकते हैं। आईसी का मतलब होता है आईसी का ग्राउंड पर रख करके हम चेक कर लेते हैं कि आईसी के पीने सही है कि नहीं सही है, आईसी के पीने की कनेक्टिविटी सही है कि नहीं सही है, ये भी सारी चीज़ें हम लोग चेक कर लेते हैं, जिससे हम लोग मदरबोर्ड में ये क्लियर कर पाते हैं दोस्त कि हमारे बोर्ड में दिक्कत है कि हमारे मदरबोर्ड के अंदर आईसी में दिक्कत है। तो दोनों चीज़ों को अलग अलग क्लियर करना होता है। क्यों? क्योंकि अगर आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर शॉर्टिंग हो जाएगी या मान लिया चार्जिंग के अंदर शॉर्टिंग हो गई, वीपीएच लाइन में शॉर्टिंग हो गई, तो इससे क्या होगा, सेट डेड हो जाएगा। दिमाग तो यही आया सेट डेड हो गया। लेकिन बात यह आती है कि वो दिक्कत आईसी के अंदर है या बोर्ड के अंदर है। अगर आईसी के अंदर होगा तो आपको आईसी को रिपेयर करना पड़ेगा, और बोर्ड के अंदर होगा तो दोस्तों दसियों आईसी बदलो तो फिर भी नहीं ठीक होने वाला, वो ठीक होगा बोर्ड को रिपेयर करके ही। तो चलिए दोस्तों हम लोग इसी टॉपिक को कवर करते हैं। सबसे पहली बात मैं आपको पैड के बारे में बताता हूँ, और ये पैड का ऑप्शन कहाँ पर देखने को मिलता है ये चीज़ आप समझिए। तो दोस्तों हम लोग चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर, और ये जैसे मान लिया मेरे पास एक मोबाइल फ़ोन आ गया, मैं इस मोबाइल फ़ोन को ले लेता हूँ। जैसे यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आईसी की DIODA Value ये देखो दिया हुआ दोस्तों, ये दिया हुआ है IC DIODA Value. इसमें जितने भी मोबाइल फ़ोन के अंदर आईसी लगी होती है, रिंगर आईसी है, light ic है, ग्राफिक आईसी है, पावर आईसी है, सीपीयू है, सब के बारे में पूरा डिटेल से दिया हुआ है। कैसे दिया हुआ है देखिए, जैसे हमने डायोड रीडिंग भी क्लिक किया, देखिए यहाँ पर सब तुम्हारे चिपसेट पहले खुल गए, audio IC, charging chipset, Exynos, Exynos, MSM, MSM, मीडियाटेक सब के इसमें देखो खुले हुए हैं। उसके बाद डिस्प्ले का दिया हुआ है कि डिस्प्ले के अंदर जो ग्राफिक IC यूज होती है। उसके बाद एक्सनॉस सीपीयू है, ऑडियो IC है, चार्जर IC है, चार्जिंग है जैसे बी क्यू पच्चीस छः सौ एक मोस्टली ज़्यादातर फ़ोनों में, छोटे फ़ोनों में यूज हो रही है। तो इस तरीके से जो ये सारी रीडिंग्स होती हैं, ये सारी रीडिंग हमारी खुल जाती है। लेकिन दोस्तों इस रीडिंग को समझने के लिए पहले हमको बोर्ड में चलना पड़ेगा, बोर्ड के बारे में समझना पड़ेगा। जैसे मैंने बी क्यू पच्चीस छः सौ एक का खोल रखा है, मान लिया मेरे पास कोई मोबाइल फ़ोन आया, उस मोबाइल फ़ोन के अंदर हमारे सर्किट के अंदर शॉर्टिंग है। तो जब सर्किट की शॉर्टिंग होगी तो IC को तो दोस्तों हम लोग बाद में चेक करना सीखेंगे। सबसे पहली बात हम लोग मोबाइल फ़ोन में जाएंगे। मोबाइल फ़ोन में जाने के बाद मान लिया मेरे पास मोबाइल फ़ोन आ गया, रेडमी का मोबाइल फ़ोन आ गया एम आई फाइव पे। आप इसी के डायोड रीडिंग में जाएंगे। ये डायोड रीडिंग में जाने के बाद हम लोग इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद IC ऑन बोर्ड ओपन हो रहा है, थोड़ा सा ओपन होने में समय लगता है। ये देखिए दोस्तों, अब मान लिया मेरे पास मोबाइल फ़ोन आया, उस मोबाइल फ़ोन के अंदर मान लिया जो बी क्यू पच्चीस छः सौ एक जो चार्जिंग IC थी, वो चार्जिंग IC की वजह से हमारा मोबाइल फ़ोन डेड था, हमारे मोबाइल फ़ोन के अंदर शॉर्टिंग थी। हम लोगों ने क्या किया, उस IC को उतार करके बाहर रख दिया। अब IC को उतार करके बाहर रख दिया तो IC को उतारने के बाद अब आपको करना क्या है दोस्तों, ये जो आपकी यहाँ पर DIODA Value आ रही है, ये देखिए, ये देखिए, मैं आपको और जूम करके दिखाता हूँ। सर देखिए, सभी बच्चों को जूम करके दिखाई दे रहा है ना। देखिए अब आपने क्या कर लिया, ये आपका मदरबोर्ड का प्लेट है। मदरबोर्ड का प्लेट का मतलब होता है आपने IC को उतार करके बाहर रख दिया। जब आपने IC को उतार करके बाहर रख दिया, अब आपने क्या करना है, मल्टीमीटर लेना है। मल्टीमीटर को दोस्तों क्या करना है, रेड पिन को ग्राउंड पर लगा देना है, ब्लैक से चेक करना है। जब ब्लैक से आप चेक करेंगे, ब्लैक से क्या चेक करेंगे, रेड पिन को ग्राउंड पर लगाना है और ब्लैक से चेक करेंगे, तो जैसे आप देखेंगे यहाँ पर वी बस, तो यहाँ पर वी बस के लाइन में चेक करेंगे तो यहाँ पर ये वैल्यू आएगी। ये वी बस की लाइन है, इसमें चेक करेंगे वैल्यू आएगी, और इसमें से वैल्यू नहीं आएगी, इसमें से ये वैल्यू आएगी, इसमें वैल्यू नहीं आएगी, इसमें वैल्यू आएगी, डाटा पे वैल्यू आएगी, क्लॉक पे वैल्यू आएगी, ये वैल्यू आएगी, इसमें कोई वैल्यू नहीं आएगी, इस पर भी वैल्यू आएगी। अच्छा, ये तुमको वैल्यू मिलती है तो वैल्यू मिलने से तुमको ये समझ में आएगा कि IC के पैड और IC की जो कनेक्टिविटी है वो सही है। कैसे कनेक्टिविटी सही है भाई? ये तुम्हारी डाटा की लाइन है, ये डाटा की लाइन यहीं से थोड़ी ना होगी, यहाँ से लाइन जाएगी, यहाँ से लाइन जाने के बाद रजिस्टेंस पे जाएगी, रजिस्टेंस से होते हुए तुम्हारे सीपीयू के अंदर चली जाएगी।
तो यहाँ पर रीडिंग आने का मतलब क्या है कि इसका ट्रैक सही है। अब अगर मान लिया तुम्हारे पास कोई मोबाइल फ़ोन आया, उस मोबाइल फ़ोन में तुमने देखा इसकी लाइन में यहाँ पर बीप आना चालू हो जाता है, तो बीप आने से क्या हो जाएगा कि आपके मोबाइल फ़ोन में चार्जिंग नहीं होगा, आपका मोबाइल फ़ोन बंद हो जाएगा, या मोबाइल फ़ोन में चार्जिंग होगा बंद हो जाएगा, या सेट ही डेड हो जाएगा, या चार्जिंग ही नहीं डिटेक्ट करेगा, चार्जिंग ही नहीं शो करेगा, क्योंकि डाटा क्लॉक की लाइन है जो चार्जिंग के लिए हमारी यूज होती है। अब अगर ये लाइन के अंदर शॉर्टिंग हो जाएगी तो आपके मोबाइल फ़ोन में चार्जिंग से समस्या आएगी। लेकिन हमने वी बस चेक कर लिया, वी बैट चेक कर लिया, सब कुछ चेक कर लिया, लेकिन हमको इनको भी चेक करना पड़ेगा। अब ये कैसे चेक करेंगे? आपको आईसी को उतार करके बाहर रख दिया। आईसी उतारने के बाद जैसे रेड पिन को ग्राउंड पर रखा, ब्लैक से चेक किया तो यहाँ पर वैल्यू आ रही है, तो वैल्यू आने से इसका लाइन ओके है, ये आपको पता चल गया। इसी तरीके से मदरबोर्ड के अंदर जितने भी सारे पैड दिए हैं, सभी पैड के अंदर डायोड रीडिंग दी हुई है। ये कब चेक करेंगे दोस्त? आप आईसी को मदरबोर्ड से उतार करके बाहर रख देंगे। उसके बाद जो पैड, पैड का मतलब जो पिनें होती है ना, जो खाली जगह है, जो पिन बचती है, उन पिनों में चेक करते हैं। उन पिनों में जब ये वैल्यू आती है तो वैल्यू आने से ये पता चलेगा कि तुम्हारे ट्रैक सही है। अब तुम्हारे मदरबोर्ड के अंदर आईसी के अंदर प्रॉब्लम है, मतलब आईसी में प्रॉब्लम है, बोर्ड में प्रॉब्लम नहीं है। अब अगर मान लिया तुमने मोबाइल फ़ोन के अंदर आईसी उतार करके बाहर रख दिया, अब आईसी उतारने के बाद फिर भी अगर आप चेक करते हो कि इसकी जो स्विचिंग लाइन है, ये वी सिक्स की लाइन है, इसकी लाइन में अभी भी यार बीप आने लगता है। तो अभी भी बीप आने का मतलब क्या है? इसका वी पी एच का लाइन है, वी सी का लाइन है, ये तुम्हारा शॉर्ट है। जब ये लाइन शॉर्ट हो जाएगा तो आपका मोबाइल फ़ोन चालू नहीं होगा। तो आपकी आईसी में दिक्कत नहीं थी, दिक्कत किसमें? मदरबोर्ड में, ट्रैक में। अब मान लिया चार्जिंग आईसी, मान लो सब ट्रैक चेक कर लिया, फिर भी प्रॉब्लम है, तो हमने आईसी को उतार कर बाहर रख दिया। आईसी को बाहर उतारने के बाद वी बस के लाइन से अगर वी फट जाती है तो दोस्तों ये पता चलेगा आपकी वी बस का लाइन ओके है, आईसी ख़राब थी। अगर आईसी हटाने के बाद फिर भी वी बस की लाइन में बीप आ रहा है यहाँ पर, तो इसका मतलब है आपके वी बस के ट्रैक के अंदर कोई कंपोनेंट लगा है, कहीं ना कहीं वो शॉर्ट है, जिस कारण से ऐसी प्रॉब्लम आ रही। तो ऐसे ये तो जो मोटी मोटी जो मेन लाइनें होती हैं उनको तो हम लोग चेक करते हैं, लेकिन आईसी को चलाने के लिए, आईसी को कॉन्फ़िगरेशन के लिए और भी तो दोस्त लाइनें होती हैं, उन लाइनों को भी चेक करना पड़ेगा। अगर वो लाइन ओके होंगी तभी आपका मोबाइल फ़ोन चलेगा, अगर वो ओके नहीं होंगी तब भी आपका मोबाइल फ़ोन नहीं चलेगा। इसको बोलते हैं मोबाइल फ़ोन को डिटेल में चेक करना। अब ये कैसे चेक करेंगे, ये कहाँ पर ऑप्शन आता है, ये देखिए, ये तो मैंने इस मोबाइल फ़ोन के बारे में बताया। इसी तरीके से मान लिया तो चार्जिंग आईसी के बारे में बताया। अब मान लिया मेरे पास कोई मोबाइल फ़ोन आता है, उस मोबाइल फ़ोन में रिंगर काम करना बंद कर देता है, तो रिंगर काम करने पर हम लोग क्या करेंगे, रिंगर आईसी को उतार देंगे। जब रिंगर आईसी उतार देंगे तो रिंगर आईसी में चेक करेंगे। अब रिंगर आईसी में आप चेक करेंगे तो रेड पिन को ग्राउंड पर रखेंगे। ग्राउंड पर रखने के बाद जब आप चेक करेंगे तो वीडीडी है, 303 है, 475 है, इस पर हमारे क्या आएंगी? वैल्यू आएगी। ये क्यों वैल्यू आएगी? क्योंकि ये हमारी सप्लाई की लाइन है। उसके बाद ये लाइनें जो होती हैं इसमें रीडिंग कहाँ पर आएगी? इसमें दोस्तों रीडिंग तब आती है जब आपकी आईसी क्या हो जाती है, कनेक्ट हो जाती है। क्या हो जाती है? आईसी बोर्ड में इसमें कनेक्ट हो जाती है, तब इसमें से रीडिंग आती है और वो किसी दूसरे ट्रैक में जा कर के निकलती है, जाकर मतलब जहाँ पर स्पीकर रिंगर आपके कनेक्ट होते हैं वहाँ पर जाकर निकलती है। और ये रीडिंग आने से ये पता चलेगा कि आईसी को सप्लाई आ रही है, मतलब आईसी में जो आने वाले जो ट्रैक हैं वो सही हैं, वो तुम्हारे लाइनें सही हैं। अब जो जाने वाली लाइनें हैं वो तो भाई आईसी लगेगी तभी तो जाएगा ना, तो इसलिए वो फिर हम लोग आगे चेक करते हैं। तो ये यहाँ पर डायोड रीडिंग का मतलब ये होता है। इसी तरीके से हम लोग चलो दूसरी आईसी पे देखते हैं। जैसे मान लिया मेरे पास मोबाइल फ़ोन के अंदर पीएफओ आईसी है, तो हमने पीएफओ आईसी को उतार लिया। हमारे मोबाइल फ़ोन में नेटवर्क नहीं आ रहे थे, हमने पीएफओ आईसी को उतार लिया। अच्छा, पीएफओ आईसी को उतारने के बाद आप क्या करेंगे, दूसरी डालेंगे? नहीं, दूसरा डालने से पहले दोस्त उसके पैड को तो चेक कर लो। कैसे पैड को चेक कर लो? उसके पैड के अंदर तो कोई शॉर्टिंग नहीं है। अब अपने मल्टीमीटर को रेड पिन को ग्राउंड पे लगाया, पीएफओ को उतार के बाहर रख दिया। उसके बाद ये तो ग्राउंड है, इस पर कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, ऐसे। अब यहाँ पर देखिए, जहाँ पर वी बैट की सप्लाई आएगी तो यहाँ पर वैल्यू आनी चाहिए। क्यों वैल्यू आनी चाहिए? क्योंकि यहाँ पर वोल्टेज आएगा। ये वीसीसी यहाँ पर भी वोल्टेज आता है तो वैल्यू आनी चाहिए। यहाँ पर वी रैम, यहाँ पर वी आई ओ की लाइन है, डाटा क्लॉक, इन पर वैल्यू आएगी क्योंकि ये लाइनें सी पी यू से आती हैं। अगर यहाँ पर वैल्यू आएगी तो वैल्यू आने के बाद ही आईसी काम करेगी। क्यों काम करेगी? क्योंकि ये आईसी की इनपुट लाइनें जो आईसी को कमांड देती हैं, जो आईसी को चलने पर मजबूर करती हैं, आईसी को चलने के लिए प्रेरित करती हैं, या आईसी को सप्लाई देती हैं, जिससे आपकी आईसी एक्टिव होती है। उसके बाद बाकी जितनी सारी लाइनें हैं, इन सारी लाइनों में वैल्यू ट्रैक दोस्तों तब बनेंगे जब आईसी लगेगी। तो अगर मान लिया तुमने मदरबोर्ड से आईसी को उतार करके बाहर रख दिया, तो आईसी को उतार करके बाहर रखने के बाद आप ये पैड में चेक करेंगे। तो अगर आपके ये पैड दोस्तों ओके मिलते हैं तो ही आप आईसी को चेंज करिए। अगर ये पैड के अंदर शॉर्टिंग मिलती है तो आपके आईसी के अंदर ख़राबी नहीं है, आपकी ये जो ट्रैक है ना, इन ट्रैक में ख़राबी, पहले इनको रिपेयर करिए। जब आपके ये ठीक होंगे तब आईसी काम करेगी, नहीं तो आईसी काम ही नहीं करेगी। तो ये दोस्तों इससे फ़ायदा मिलता है। इसी तरीके से ये डायोड रीडिंग है, ग्राउंड रीडिंग है। इसी तरीके से मान लिया आपके पास कोई मोबाइल फ़ोन है, उस मोबाइल फ़ोन में नेटवर्क नहीं आ रहा है, डब्ल्यू टी आर को चेक करना है, डब्ल्यू टी आर उतार दिया। अब डब्ल्यू टी आर उतार के क्या चेक करें? मोबाइल फ़ोन के अंदर हम लोग आईसी को चेक करेंगे। अब जैसे मान लिया हमने चेक किया कि ये हमारे पास डब्ल्यू टी आर, तो सॉरी मैं आपको बताता हूँ, ये वाईफाई आईसी है और जैसे आप देखेंगे तो ये हमारा नेटवर्क के लिए एंटीना बना हुआ है, ये हमारा वाईफाई के लिए आईसी यूज है। अब हम लोग चलते हैं अपने डब्ल्यू टी आर आई सी पे। ये देखिए हमारी डब्ल्यू टी आर आई सी है और ये देखिए नेटवर्क सेक्शन है, ये आपके डब्ल्यू टी आर, ये two G three G P F O, four G P F O, ये तो हमारी डब्ल्यू टी आर। अब चलो चलते हैं W T R I C के लिए। हम लोग क्या करेंगे, डब्ल्यू टी आर आई सी में जाएंगे। ये देखिए जब हमारी W T R I C तो डब्ल्यू टी आर आई सी में भी इसी तरीके से रीडिंग्स आती हैं।
ये रीडिंग किसकी होती है? IC के पैड की रीडिंग होती है। पैड का मतलब क्या होता है? बोर्ड की रीडिंग है। अब आपने क्या किया, डब्ल्यू टी आर आई सी को उतार करके बाहर रख दिया। अब W T R I C उतार करके बाहर रखने के बाद आप क्या करेंगे, रेड पिन को ग्राउंड पर रखेंगे, ब्लैक से चेक करेंगे। तो यहाँ पर जो पैड है इसमें चेक करेंगे तो वैल्यू आएगी, इस पर वैल्यू आएगी, इस पर वैल्यू आएगी, इस पर वैल्यू आएगी, ये वैल्यू आएगी। ये वैल्यू आने से पता चलेगा कि आपकी लाइनें सही हैं, ट्रैक की लाइनें सही हैं। अगर मान लिया कई बार आपने देखा होगा जो वोल्टेज की लाइनें होती हैं जिस पर सप्लाई आती है, जिससे हमारे ये काम करती है, तो उस पर भी जब आप देखेंगे तो इसमें भी रीडिंग आएगी। क्या आएगी? रीडिंग आएगी। अगर यहाँ पर रीडिंग आती है तो रीडिंग आने से आपको पता चलेगा कि आपकी सप्लाई सही है और आप में वैल्यू आ रही है, तो ये IC तुम्हारी काम करेगी, नहीं तो काम नहीं करेगी। तो इन सारी लाइनों में चेक करेंगे। अच्छा, बाकी जिसमें आप देखेंगे येलो कलर के मार्क है, जैसे zero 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 ये सरी दिख रहा है, तो ये वो सर लाइनें हैं जब इस पर सप्लाई आ जाएगी, इस पर सिग्नल आ जाएगा, इस पर IC कनेक्ट हो जाएगी, तब इनके बाद इनसे सिग्नल सप्लाई निकलेगी, और नहीं तो जब तक ये नहीं कनेक्ट होगी तब तक सप्लाई निकलेगी। अच्छा कहते सर मेरा ये चेक करने का क्या मतलब बनता है? मेरा ये चेक करने का ये मतलब बनता है ताकि हम ये क्लियर कर पाएँ कि हमारा भाई बोर्ड ओके है, हमारी प्रॉब्लम किस में है, IC में है। अगर बोर्ड ओके नहीं है, जैसे मान लिया आपने ग्राउंड से चेक किया, यहाँ पर तुम्हारी शॉर्टिंग आ रही है, यहाँ पर शॉर्टिंग आ रही है, यहाँ पर शॉर्टिंग आ रही है, अगर ऐसी जगह पर तुमको शॉर्टिंग मिल रही है तो शॉर्टिंग से दोस्त आप समझ जाएं तुम्हारी डब्ल्यू टी आर की दिक्कत नहीं है। तुम चाहे दसियों डब्ल्यू टी आर चेक कर डाल, चेंज कर डालो, फिर भी नहीं ठीक होना, तुमको इस पैड को क्या करना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा। ऐसे मोबाइल फ़ोन के अंदर जितने भी ट्रैक्स हैं वो सब ट्रैक के बारे में दिया हुआ, यहाँ तक कि मेनली जो पावर IC है, सी पी यू IC है, उन सब तक की रीडिंग के बारे में इसके अंदर पूरा दे रखा है, जिसको हम लोग DIODA Value बोलते हैं। देखिए आपका मोबाइल फ़ोन डेड है, मान लिया आपके मोबाइल फ़ोन में सीपीयू को लाइनें चेक करना है, तो सीपीयू में आप देखेंगे, ये देखिए, तो सीपीयू में जब आप चेक करेंगे तो जो पिने ग्राउंड है, ग्राउंड है, इन पर बीप आएगी, कोई दिक्कत नहीं है। और जो ये जीरो जीरो दिख रहे हैं इस पर कोई वैल्यू नहीं आएगी। इस पर देखिए यहाँ पर वैल्यू आएगी, यहाँ पर देखिए जी G P I O line है, ये देखिए यहाँ पर सब पे आएगी, वैल्यू आएगी। अगर इस पर वैल्यू आएगी तो वैल्यू आने का मतलब आपका ट्रैक सही है, अगर वैल्यू नहीं आएगी तो इसका मतलब ट्रैक ख़राब है। दूसरी बात क्या होता है, अगर सर इस लाइन में आपने मदर, अभी मैं इसके IC के बारे में बताऊंगा कि IC के अंदर को भी हम लोग चेक कर सकते हैं। तो अगर इस पर वैल्यू नहीं आती तो वैल्यू ना आने का मतलब है कि इसके लाइन ख़राब है, इसका लाइन क्या है, ब्रेक हो गया है। या इसके लाइन में अगर बीप आ रही है तो बीप आने से ये समझ में आ जाएगा कि इसका लाइन हमारा क्या शॉर्ट है। जैसे अगर आप देखेंगे G P I O ten, G P I O ten, G P I O ten, इनमें सब में एक ही सप्लाई आ रही है।
जब इसमें सप्लाई आएगी तभी तुम्हारी IC काम करेगी। तो इसमें वैल्यू आनी चाहिए। अगर यहाँ पर बीप आने लगती है तो बीप आने का मतलब होता है आपको जो प्रॉब्लम है वो दोस्त मदरबोर्ड में प्रॉब्लम है, सीपीयू के अंदर प्रॉब्लम नहीं है। पहले आप मदरबोर्ड के इस ट्रैक को रिपेयर करिए, जब इस ट्रैक को रिपेयर करेंगे तब बाद में अगर आपका ट्रैक ओके हो जाता है या शॉर्टिंग हट जाती है तो आप IC को लगा देंगे और आपका मोबाइल फ़ोन चालू हो जाएगा। तो इस तरीके से इसके अंदर डायोड वैल्यू दिया है, जो डायोड वैल्यू को हम लोग क्या कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं। आप लोग ऐसे ही इसी तरीके से जितने भी सारे मोबाइल फ़ोन हैं, सारे मोबाइल फ़ोन के अंदर आप पैड के अंदर, बोर्ड के अंदर आप डायोड वैल्यू को चेक करिए। दोस्तों डायोड वैल्यू कहाँ पर चेक करेंगे, मैं एक बार फिर आपको समझा देता हूँ। आप अपने मोबाइल फ़ोन के किसी भी बोर्ड के अंदर जाएंगे, जब बोर्ड के अंदर वहाँ पर अगर आप देखेंगे बिटमैप का सोल्यूशन आता है, डायोड आता है, हार्डवेयर सोल्यूशन आता है, सिमेटिक आता है, स्मार्ट बोर्ड आता है, वहीं पर डायोड वैल्यू भी आती है। जैसे आप डायोड पर क्लिक करेंगे तो इसका आपका बोर्ड का वैल्यू यहाँ पर आपको दिखा देगा। इसी तरीके से एक दोस्तों मैं आपको कनेक्टर का भी वैल्यू आपको दिखा देता हूँ। इसके अंदर कनेक्टर का वैल्यू का भी दिया हुआ है। हम्म, ये हम IC के देख रहे थे, ये कनेक्टर, कनेक्टर का मतलब होता है जैसे मान लिया तुम्हारे मोबाइल फ़ोन में ऑन ऑफ स्विच नहीं काम कर रहा है, ऑन ऑफ स्विच का लाइन चेक करना, तो इसमें ऑन ऑफ स्विच का लाइन का भी वैल्यू दिया हुआ है। जैसे देखिए यह ऑन ऑफ साइड की, ऑन ऑफ में चेक करते हैं तो ऑन ऑफ में जब आप चेक करेंगे तो रेड पिन को ग्राउंड पर रखेंगे, ब्लैक से चेक करेंगे तो यहाँ पर चेक करने पर 650, यहाँ पर चेक करेंगे 630, यहाँ पर चेक करेंगे 570। अगर ये वैल्यू आ रही है तो वैल्यू आने से पता चलेगा कि आपका ट्रैक सही है, ट्रैक ओके का पता चलेगा। अगर यहाँ पर मान लिया बीप आने लगती है, यहाँ पर बीप आने लगती है, यहाँ पर बीप आने लगती है, तो इससे पता चल जाता है ये ट्रैक तुम्हारा क्या शॉर्ट है। अब ये तो तुमने इसका चेक कर लिया, ऑन ऑफ स्विच का चेक कर लिया। उसी तरीके से मोबाइल फ़ोन के अंदर जैसे तुम्हारा यूआई कनेक्टर है, मोबाइल फ़ोन में तुम्हारा बैटरी कनेक्टर है, देखिए बैटरी कनेक्टर है, बैटरी कनेक्टर में चेक करेंगे तो रेड पिन को ग्राउंड पे चेक करेंगे तो यहाँ पर बीप आएगी, और यहाँ पर जब आप चेक करेंगे तो यहाँ पर चार सौ पाँच सात वैल्यू आएगी, ये बैटरी थर्मिस्टर की लाइन होगी। और इसमें चेक करेंगे तो इसमें से तुम्हारा चार सौ इक्यानवे वैल्यू आएगी, यहाँ पर चेक करेंगे तो यहाँ पर तुम्हारी तीन सौ सत्तर वैल्यू आएगी। तो ये वैल्यू आने से पता चलेगा दोस्त हमारा ट्रैक सही है। अगर यहाँ पर वैल्यू नहीं आती तो या तो इसका मतलब पता चलेगा ट्रैक हमारा ब्रेक है। और अगर यहाँ पर बीप आने लगती है तो बीप आने से ये पता चलता है कि हमारा ट्रैक क्या हो गया है, शॉर्ट हो गया है। तो ये सारी चीज़ें आपकी वैल्यू ऐसे दी है। जैसे आप यहाँ पर चेक करेंगे तो यहाँ पर चेक करने पर जैसे वी बस लिखा है तीन सौ नवासी ऐसी वैल्यू आएगी, ये आपकी चार्जिंग की वैल्यू है। और स्पीकर के लिए ऐसे स्पीकर की वैल्यू है, ये स्पीकर पॉजिटिव निगेटिव की वैल्यू, ऐसे जितने भी सारे ट्रैक हैं सभी ट्रैक का दोस्तों यहाँ पर ऐसा वैल्यू दिया हुआ है। इस वैल्यू से आपको ट्रैक ओके का पता चलता है और आप इसको चेक कर सकते हैं। तो ये डायोड वैल्यू का जो है, ग्राउंड रीडिंग का जो है, हम लोगों ने इसमें दे रखा है, मतलब मतलब बोर्नियो सिमेटिक ने दे रखा है, जिसको हम लोग एक एक करके आपको चेक करना आपको समझाते हैं। तो दोस्तों आज के टॉपिक में मैंने आपको ये समझाया है कि हमारे बोर्ड के अंदर जो ग्राउंड रीडिंग होती है उस ग्राउंड रीडिंग को हम लोग कैसे चेक करते हैं, GR Value कैसे चेक करते हैं। हम लोगों ने पहला सेकंड स्टेप सॉरी जो सीखा हुआ है वो हमने पीसीबी के बारे में सीखा हुआ है कि बोर्ड के अंदर जो GR Value आता है उस GR Value को कैसे चेक करते हैं, उसका चेक करने का तरीका दोस्तों मैंने आपको बताया है। तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर हम लोग इसका मिलेंगे कल सेकंड पार्ट में और मैं आपको IC के बारे में आपको बताऊंगा कि IC के अंदर हम लोग कैसे चेक करेंगे, उसका तरीका दोस्तों मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, वीडियो में बने रहने के लिए थैंक यू। फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अच्छा, ये वीडियो जो मैं आपको डालता हूँ इनको सर आप एक बार, दो बार, तीन बार देखो ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए और आप हमारी जो बात है उस बात को आप समझ सको। और अगर इसी लेवल की अगर आप कंप्लीट ट्रेनिंग लेना चाहते हैं, मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग के बारे में सीखना चाहते हैं तो बिल्कुल आप ट्रेनिंग सेंटर को ज्वाइन कर सकते हैं। ये ट्रेनिंग सेंटर कानपुर सागर मार्केट में है, जो कानपुर रेलवे स्टेशन के जस्ट नज़दीक है। आप आ सकते हैं, आराम से सीख करके अपना जा सकते हैं और अपना सफलतापूर्वक अपने बिजनेस को कर सकते हैं। और आज मैं आपको बताना चाहता हूँ, आज हमारे पास एक स्टूडेंट है जो मिर्ज़ापुर के रहने वाले मनीष जी, उन्होंने कोर्स को ज्वाइन किया है। काफ़ी टाइम से वीडियो देख रहे थे, वीडियो के माध्यम से उनको काफ़ी चीज़ सीखने को मिला। और हमारे पास एक स्टूडेंट है जो मैनपुरी के रहने वाले हैं, उन्होंने भी कोर्स को ज्वाइन किया है और आज से सारे बच्चों के बैच स्टार्ट हैं, तो उन लोगों ने अपने अपने कोर्स को स्टार्ट कर दिया। अगर आप भी अगर स्टार्ट करना चाहते हैं तो नीचे स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं और अपने कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही, वीडियो में बने रहने के लिए थैंक यू दोस्तों।